हलो एवरीवान गुड मांनिंग डहनें, कैसे हैं आप सबी और अब यहां पर देखिये, शुबह का टाइम है, और बारिश हो रही हैं, यहां पर बहुत तेज बारिश थी, और बारिश जोती पर राज से ही हो रही थी, तो शुबह के टाइम पर जब मैं उठी, तो उठके मै अब यहां पर मैं आप लोगों को टाइम दिखा रही हूं तो टाइम हो रहा है सुबह के पॉने छे पॉने छे भी ज्यादा है क्योंकि टाइम अभी कम है साड़े पांच ही हुए हैं मैंने जो है यह घड़ी आगे की हुई है थोड़ी सी 10-15 मिनट और यह मेरे कपड़े जो ह आज बनाना है राजमा और चावल तो यहां पर राजमा है वो मैंने पहले ही दो के कुकर में चड़ा दिया था और इसके बाद इसमें दो तीन आलू डाल दी है और आलू हमेशा मैं छील के ही डालती हूं क्योंकि फिर बाद में छीलने की प्रॉब्लम नहीं होती पहले ही काटके डाल दो तो फिर बाद में फटा फट बॉयल होने के बाद एकदम से इसमें इसको फ्राइ कर दो और मैंने इसमें नमक डाल दिया है आदा चमच और इसको बलने के लिए रख दूँगी फिर इसकी आपाद बनाने है और अब यहां पर मैंने राजमा बॉयल करने के पर शौटेसर नमक लीका खफिए और मसाल दानी नियुक्त भेले मने ने रहते हैं लेकिन मैं मसाल कर दानी में जो हैं सत्युखँमा खतम हो गए थे शुखभी पर तो मैंने इसको इसमे रिता दी है और जो यह मसालदानी यह भी गंदी हो रही थी क्या होता है जब हम निकालते हैं तो दो तिन दिन में थोड़ा बहुत गिर ही जाता है उसके अंदर तो वह हमेशा एक पेपर लगाती हूं कागज का पेपर हमेशा लगा के रखती क्योंकि निचे से क्या होता है नमक बगेरा इसमें जो डल जाता है तो उससे थोड़ा सा जंग साना शुरू हो जाता है और वैसे बहुसतारे लोग है जो नमक है इसमें नहीं रखते हैं और वो राजमा बनानी की तैयारी तो यह मैंने कढ़ाई रखती है गैस के ऊपर कढ़ाई है गरम हो गई है काफी अभी जाओ जल्दी लिए आफटावाट तो यह मैंने इसमें डाल दिया है थोड़ा सा सरसो का तेल यह मुझे चाहिए था और यह रखा है राजमा बॉइल किया की कूकर में बनारे है मुझे चाबल आज यहां पार तेल मेरा हो चुका है गरम और यह एड कर दिया मैंने इसमें हेंग और यह डाल दिया इसमें जीरा और आज सब्जी जो है मैं बना रही हूं यह बच्छों को पढ़ा रहे हैं और यह बनाकर रखा हूए मैंने टमाटर अल यहों अब हरी मिर्च का पेस्ट ए हम उडिया है रागो जीरा भी मेरा हो घब और यहां पर जीरे और आज तो अब बणार डाब का पेस्ट ए ह interessante और अब मैं इसको यहां पर चेक करूँगी कि इसका जो मसाला है यह ग्रेवी है तो यह देखिए इसमें से निकलना शुरू हो गया है और यह ग्रेवी जैसी मेरे को चाहिए वैसी हो गई है और आप चाहूं तो इसमें प्याज नहीं तुछ भी राल सकते हो उससे भी और सब्सक्राइब नहीं डाली है तो बस अब मैं हापर डाल दूंगी जो रखा हुए राजमा यह एड़ कर दिया मैंने इसमें यह राजमा और आलू और मैं आलू ही डाल के बनाती हूं राजमे में हमेशा क्योंकि उससे क्यों होता है ना राजमा एक दम गाड़ा गाड़ा स हो जाता है और चावल के साथ वैसे भी थोड़ा सा राजमा एक्सटा ही बनाना पड़ता है तो इसमें पानी एड़नी करूंगी क्योंकि पानी जो है पहले से ही राजमे के साथ है जो मैंने बॉइल किया था तो तब था इसके अंदर तो बस अब इसको मैं इसके जो आलू है वो इसको फोड दूंगी क्योंकि यह बड़े बड़े थे मैंने काटे मंदद फोडे नहीं थे काटे नहीं थे ऐसी डाल दिये थे और इसके बाद मैं इसमें हल्का सा गरब मसाला डालूँगी यह आलू भी मैंने आपे फोड दियें और देखिए किता सुन्दर सा कलर आया है राजमे में यह मैंने आलू भी स्केट भी फोड दियें क्यों बड़े-बड़े से थे ने मैं इतना ही रखूंगी लिक्विड होना पाने ही डालूँगी क्योंकि पानी से फिर ज्यादा लेखिविड हो जाएगा और यह है जाλα दिया मैंने इसमें गरम मसाला और बस अब मैं इसको इसमें मैंने गरम मसाला भी एड़ कर दिया है और अब इसको बस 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 एक दो बॉयल आने तक ऐसी ही छोड़ दूँगी और इसके बाद मैं बनाऊंगी चावल फुर्के आज थोड़े ही बनाऊंगी क्योंकि चावल के साथ है ना फुर्के थोड़े कम भी बनते हैं अब मैंने इसको धक्के रख दिया है और अब मैं यहाँ पर राजमा चेक करूँगी तो राजमा मेरा यहाँ पर उबल चुका है मैंने गैस सिम कर दी थी बिल्कुल इसको मेरा यह दीरे दीरे गैस पर हो गया है और यह देखिए कितना सुन्दर सा कलर राया है इसमें आप चाहो तो इसमें अरा दिया भी डाल सकते हो लेकिन हरा दिया नहीं है इस टाइंट नहीं है तो बस और इसको मैं गैस को बंद कर दूँगी बिल्कुल यह हो चुका है और यहाँ पर मेरे इस वाले गुकर में बनने है चावल साथ की साथ मैंने इसमें चावल भी बॉयल होने के लिए रखते हैं कूए कि चावल करके नाती हुआ है सिसके बाद मुझे बनाने है फुलके में दूसके बनने के बाद चावल vegan भनाऊगी तब नाजता है तयार है अब नाछता अधिश्य दोस्य भाड़ में नाटव पे चाहएं जुफ्य हैं और मेला है नाटी और salad में काटा है प्याज, क्योंकि चावल के साथ है, कच्छी प्याज बहुत अच्छे लगती है, और इनका नाष्टर लगा दिया है, मैंने क्योंकि सबसे पहले नाष्टर यही करते हैं, क्योंकि इन्हे जाना होता है, जाना होता है office, तो बस आप लोग बताइए, कैसे बन में नहीं खोली थी क्योंकि पारिश बहुती और बीच-बीच में आ गए थी जब कर आ गए थी कोई फोन कर देता है तो और यहां पर फैन चलता है तो फैन की आप लोगों को आवाज आ रही होगी मैं फैन आफ्टार देती हूँ तो और आज मैं केई दिन बात के सामने आईए क्योंकि मीन ही नि मिल पारा था और फिर जिस दिर मार की जाओ तो उस दिन का काम पेंडिंग वो नैक्स दे करना पड़ता है तो बस यह है और आज आज आप लोगों से कुछ बात बतानी थी तो इस वज़े से आई हूं नहीं तो मैंने वीडियो बना के रखी हुई थी लेकिन फिर मैंने सोचा क्यों नहीं म और जो मेरा चैनल है वो ओड़ाईजेशन हो गया है आप सब लोगों की वज़े से क्योंकि आप सब लोगों ने इतना प्यार दिया और इतना मुझे सपोर्ट किया और उसके लिए सबी का दिल से ठेंक्यू कि मैंने सोचा नहीं था कि मेरा भी कभी मॉनोडाईजेशन हो ज हो गए थे 15-20 दिन पहले और मेरा जो मोनोटाइशन हो गया है मेरी चैनल में एड लग गई है तो आप लोगों का फिर से दिल से थैंक यू बहुत बढ़े वाला क्योंकि आप लोगों की सपोर्ट के भी ना कुछ नहीं हो पाता है और आप लोगों से बात बताना तो बनता ही है मेरा मोनोकाइशन हो गया है और इतना मुझे इसका डिटेव में नहीं मालूप है क्योंकि मुझे तो सब्कुर्ट जो भी है कवली बताती है मैं सही बताए हूँ मैंने out arrow इरादा नहीं ऑच्छा लगता है क्योंकि आप लोग इसका मतलब आप लोग आप हमें अपना मानते हो अपना समझते हूँ और जो आपना समझे तो कोई भी किसी को नहीं बता पाएगा तो चलो भई मिलते हैं आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में अच्छी सी वीडियो के साथ तब तक के लि और अब अन्देरा होना शूरू हो गया शाम का टाइम है शाम के बजने साथ तो थोड़ा बाहर की तरफ भी काला काला सा हो रहा है मतलब रात सी हो गई है और फैन चलना है फैन की भी आवाज नहीं आ पाएगी तो आप सब लोगों को फिर फिर दुबारा दिल से थैंक्यूं क्योंकि आप लोगों की वज़े से ही मैं आगे बढ़ रही हूँ तो प्लीज ऐसे ही सपोर्ट करना और सबी को सपोर्ट करो जित्ते भी यूटूबर्स हैं क्योंकि बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में पहले तो मैं भी कोमल को बोल देती थी नहीं कोमल क्या है हम जिसी भी काम को करते हैं तो उसकी आदत पर जाती कुछ भी हो कोई भी काम हो जैसे मेर को मेरी आदत बन गई है कि मुझे इस टाइम उटना इस टाइम च्वाप जाना इस टाइम मलें यह काम करना और देखो मैं बीच बीच में वीडियो भी बना लेती हूँ कट गटके लोगों से एक अच्छी सी वीडियो के साथ अब तक के लिए वाई बाई सी यू टेक केर